हेलो एवरिवन वेलकम टू माई यूटूब चैनल आज मैं आपको बताने वाली हूँ वेकिंग सोडा के बारे में ये कितना फाइदे मन है हमारी फेस की स्कीन के लिए मैं उमीद करती हूँ मेरा वीडियो आपके लिए यूसफूल रहे और आप मेरे यूसफूल वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें वेकिंग सोडे का इस्तमाल कई तरह से किया जाता है, खाने में भी इसका इस्तमाल किया जाता है, इसे पाचेन करिया ठीक रहती है, लेकिन वेकिंग सोडा आपके चेहरे के लिए रामबान साबित हो सकता है, क्योंकि ये चेहरे की चमक से लेकर कई सारी प्रॉबलम को दूर क करना चाहिए फ्रेंड्स में आपको बताना चाहूंगी कि वेकिंग सोडा कील मुहासो को दूर करने में बहुती फायदे मंद है कई लोगों की सुन्दर्ता कील मुहास के चलते दब जाती है ऐसे में वेकिंग सोडा इस्तमाल करें यह इस समश्या के लिए वर्दान साबित हो सकता है इसके लिए वेकिंग सोडा को पानी में मिलाकर मुहासे वाले हिस्से पर लगाकर दो से तीन मिनिट तक के लिए छोड़ दे और फिर उन्हें गुनगुने पाने से दोले कुछ दिनों तक इसे करने से यह समश्या खतम हो सकती है फ्रेंड्स क्या आप जानते हैं वेकिंग सोडा डार्क स्पोर्ट से छुटकरा दिलाने में भी मदद करता है चेरे पर अंचा है दाग दब्बे और पेचे से परेशान है तो फिर वेकिंग सोडा इससे छुटकरा दिलाने में आपकी मदद कर सकता है इसके लिए एक छोटे चमच वेकिंग सोडा में नीमू का रस मिला लें और जहां भी डार्क स्पोर्ट है लगा लें आप इसे पूरे फेस पर भी लगा सकते हैं कुछ देर के बाद आप अपना चेहरा धो लें फ्रेंड्स क्या आप जानते हैं वेकिंग सोडा चेहरे को नेचरल गलो चमक देने में भी फाइदे मन्द हैं चेहरे को नेचरल गलो और चमक देने के लिए वेकिंग सोडा को औरेंग जूस में मिला कर अपने चेहरे पर लगाएं पंदरा मिनिट के लिए लगा कर छोड़ द कुछ दिनों तक ऐसा करने से चहरा चमकेगा और साथ ही स्किन जमा भी दिखने लगेगी रोज रोज नई वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें